हाय दोस्तों, आज हम orthodrdelhi में joint pain के बारे में बात करेंगे जो स्पेशली विमेन में होता है, लेडीज़ में होता है, वो भी यंग फीमेल जो कि 25 से 35, 45 की एज के बीच में होती हैं। उसका कारण होता है पीसीओडी। ये एक तरीके की हार्मोनल प्रॉब्लम होती है जिसके अंदर कुछ खास हार्मोन्स बढ़ जाते हैं। उसकी वजह से ऐसे पेशेंट्स के अंदर Knee Pain यानी घुटने के अंदर या कुछ और जोड़ों के अंदर पेन होना शुरू हो जाता है। इसके अंदर बहुत सारी स्टडीज हुई हैं, साइंटिफिक रिसर्च हुई हैं, जिसमें ये देखा गया है कि जब पीसीओडी की बीमारी होती है तो ऐसे पेशेंट के अंदर joint pain देखा गया है। आमतौर से लोग समझ नहीं पाते कि ये joint pain का कारण क्या है। जब हम ब्लड टेस्ट कराते हैं तो ऐसे पेशेंट्स के अंदर डब्ल्यूबीसी यानी कि वाइट ब्लड सेल्स, तो एक टेस्ट हम कराते हैं सीबीसी का, उसके अंदर डब्ल्यूबीसी बढ़ी हुई मिलती है। उनमें भी और हम जाते हैं, उन डब्ल्यूबीसी के अंदर भी लिम्फोसाइट और मोनोसाइट नाम की सेल्स ज़्यादा बढ़ी हुई होती हैं। हम जब इन्फ्लेमेशन होता है बॉडी के अंदर यानी कि गठिया बाय टाइप की परेशानी होती है तो दो टेस्ट बढ़ जाते हैं, ईएसआर और सीआरपी। नॉर्मली ये जो टेस्ट बढ़ते हैं किसी चोट लगने के बाद, स्ट्रेस में भी बढ़ जाते हैं, आर्थराइटिस की बीमारी में भी बढ़ जाते हैं, इन्फेक्शन में भी, और लो ग्रेड ये पीसीओडी में भी बड़े हो सकते हैं। इसके अलावा इंटरल्यूकिन 8 एक तरीके का केमिकल मार्कर होता है जो ब्लड में होता है, वो भी बड़ा मिलता है। ये तो साइंटिफिक बात हुई। करना क्या चाहिए ऐसे पेशेंट को पीसीओडी के लिए अपनी पूरी लाइफ स्टाइल को चेंज करना चाहिए। जो मेडिकल ट्रीटमेंट डॉक्टर दे, गायनेकोलॉजिस्ट से, वो ट्रीटमेंट लेना चाहिए। लाइफ स्टाइल में हम क्या कर सकते हैं? ऐसी डाइट खाएं जिसके अंदर एंटी इन्फ्लेमेटरी फूड हो, यानी कि हम डाइट से ही इस बीमारी के जोड़ों के दर्द को कंट्रोल करने की कोशिश करें। इसका एक खास फॉर्मूला होता है कि जब आप खाना खा रहे हो तो चाहे आपको मेजर करना पड़े, नापना पड़े, तो उस खाने के अंदर 3 ग्राम कार्बोहाइड्रेट, 2 ग्राम प्रोटीन और 1 ग्राम फैट होना चाहिए। वो लो कैलोरी होना चाहिए, मतलब बहुत भर भर के नहीं खाना, लो कैलोरी होना चाहिए। फैट की अमाउंट लो होनी चाहिए। लो ग्लाइसेमिक इंडेक्स यानी कि ऐसा वाला खाना, ऐसे फूड होते हैं जिन्हें खाने के तुरंत बाद शुगर बहुत बढ़ जाती है तो उन्हें बोलते हैं हाई ग्लाइसेमिक इंडेक्स। ऐसे फूड जिन्हें खाने के बाद लो शुगर बढ़ती है उसे बोलते हैं लो ग्लाइसेमिक इंडेक्स। तो पीसीओडी में लो ग्लाइसेमिक इंडेक्स वाले फूड को खाना चाहिए। खाने में फाइबर की मात्रा मॉडरेट से हाई होनी चाहिए। उसके अलावा fishes, legume, nuts, olive oil, herbs, spices और ग्रीन टी, सारे के सारे कार्बोहाइड्रेट यानी कि जो शुगर वाले फूड होते हैं जैसे गेहूं हो गया या इस तरीके के और ग्रेन्स होते हैं, उनको इवनली स्पेस करके करना चाहिए क्योंकि इससे शुगर के स्पाइक कंट्रोल्ड रहते हैं। अवॉइड करना चाहिए शुगर वाले फूड भी, ड्रिंक भी जिनमें मीठा हो। अच्छी अमाउंट में वेजिटेबल्स, फ्रूट्स खाने चाहिए। ऐसे विटामिन जो एंटीऑक्सीडेंट देते हैं जैसे विटामिन सी, विटामिन ई खाने चाहिए। फ्लैक्स सीड खाने चाहिए, ऑलिव ऑयल का यूज़ करना चाहिए।
उसके अलावा रेड मीट अवॉइड करना है। एक खास सप्लीमेंट जिसे बोलते हैं ओमेगा थ्री फैटी एसिड्स, ये अच्छे होते हैं, फिश के अंदर ज़्यादा पाए जाते हैं, इनको लेना चाहिए। हर्ब्स की बात करें कि और क्या-क्या हर्ब्स खाई जा सकती हैं, जिंजर का यूज़ करना अच्छा होता है, चिली पेपर अच्छा होता है, ब्लैक पेपर अच्छा होता है, कुरकुमिन अच्छी होती है, कोरिएंडर यानी धनिया, क्लोव, लौंग, cinnamon, rosemary, green tea, good sleep आठ से नौ घंटे की। और कभी-कभी ज़रूरत पड़ने पर जब दर्द बहुत ज़्यादा हो जोड़ों में तो डॉक्टर की सलाह से एनएसएड, कुछ एंजाइम्स आते हैं जो इन्फ्लेमेशन कम करते हैं। और फाइनली तो लाइफ स्टाइल मॉडिफिकेशन है, ताकि आप वेट कम करें तो ये डिजीज़ भी ख़त्म हो जाती है। तो पीसीओडी एक ऐसी कंडीशन है जिसमें ज़्यादातर और वेट बढ़ने जैसे डिस्टर्बेंस, मूड चेंज जैसे डिस्टर्बेंस होते हैं, पर joint pain की तरफ ध्यान कम दिया जाता है। इस वीडियो में हमने joint pain के उपाय के बारे में बताया है, जहां lifestyle modification is the main treatment. Please do like and subscribe orthodrdelhi.